कि यूपी ऐस पिरिंट होने के नाते जो एकनॉमिक सर्वे और बजट आपके सामने आता है उसे आप एक डॉक्यूमेंट की तरह रटा मारें ऐसा कभी भी जरूरी नहीं होता वो पिछले एक साल या पिछले पांच या दस सालों से चलती आ की आर्थववस्ता की जितनी भी डिफ्रेंट डिफ्रेंट डाहमेंशन होने को एक्व करता है क्या past में हुआ है और future में क्या सुधार करने वहीं है अगर आपको कॉर कंसेप्स की नालेज है अपने इंडियन economy को बेंकिंग finance को अच्छे से समझा है तो आप अच्छे वे में समझ सकते हैं कि finance minister क्या निर्णे ले रही हैं और नीतिकार क्या सुझाओ उन्हें दे रहे हैं इसी के तहट अब से हम एक lecture series शुरू करेंगे जो थोड़े थोड़े के इंटेर्वल पर हम आपको देते रहेंगे ताकि आपको economy के सभी डैमेंशन अप्लाइड वे में समझा जाएं लेकिन conventional knowledge is important हमारे economy के lectures आप सबको मिल चुके हैं आपको भी चाहिए हो तो आप ले सकते हैं उसमें सारी economy covered हैं और उस वे में हम समझते हैं कि economic growth को कैसे बूस्ट किया जाए हम समझेंगे कि फिर विकासदर नीचे क्यों गिरी बढ़ाने के क्या तरीके हैं challenges क्या है solutions क्या है इन सारी बातों हम discuss करेंगे चलिए चीज़ों को समझते हैं कि growth को boost करने की जरूरत क्यों है यह मैंने आपके सामने data लिखा है अब data को observe करिए GDP growth rate के अगर हम बात करें 2014-15 से 2018-19 तक इस समय तो जहां अगर हम 2018-19 2018-19 फिगर इसलिए लिया जा रहा है 2018-19 का मतलब की 2018 की एक अप्रेल से लेकर के 2019 की 31 मार्च तक यानि कि यह financial year होता है और यह एक अप्रेल से शुरू होता है किसी भी एक साल के और next year के 31 मार्च तक यह चलता है तो इस वजह से इसमें दो साल mention करने जरूरी होते ऐसा लाने की कोशिश की जा रही थी लेकिन अभी वो हुआ नहीं है अभी के लिए यही है आपके सामने यह बास समझ में आई तो आप ध्यान दे सकते हैं यह जो मैंने जितना data लिखा है यह बहुत ही shortlisted और beautiful data है इसे आप note करें आप भी note करें यह आपकी help करेगा answers write down करने म और mcq solve करने में 7.4 से 6.8 और अगर मैं इसको मानू तो यह turning year है 2016-17 आप सब जानते हैं turning year क्यों बना 2016-17, 2016, 8 November, demonetization आप सबको पता है समय आगे बढ़ा GST का लागू हो जाना goods and services tax तो demonetization और GST लागू हुआ उस पर आज चर्चा नहीं है कि वो positive negative थे मुद्दे की बात य दिया है और ऐसे में यह norm आ जाने कि April 2020 से भारत stage 6 गाडियां ही बनेंगी और बिकेंगी इसकी वज़ा से बड़े लेवल पर 2018-2019 के बीच में गाडियों की मांग कम हुई और गाडियों की सेल भी घटी है गाडिया एक बहुत बड़ा sector है manufacturing industry का क्योंकि वो बहुत सारी subsidiary industries को support करती है एक कार जब आप बनाते हैं आपको windows के लिए glasses चाहिए आपको leather चाहिए रैक्सीन चाहिए आपको rubber यानि की टायर चाहिए आपको different alloys चाहिए engineering skills चाहिए robotic technologies चाहिए तो वो allied industries को support बहुत बड़े लेवल पर करती है मतलब उसके forward and backward linkages बहुत बहुत strong है क्योंकि backward linkages क के तोर पर वो raw material के तोर पर बड़ी multiple चीजों की demand create करती है चाहे वो windshields की बात करें side glasses की बात करें चाहे अपholstery की बात करें जो कपड़ा उसमें लगता है चाहे हम बात करते हैं उसके tires की चाहे हम metals की लेकिन forward linkages के तोर पर बड़ी strong है एक strong agency network चाहिए उसे बेचने के करती उसके बाद एक लंबा cycle start होता है उसकी maintenance का तो maintenance industry है फिर एक बहुत बड़ा लंबा network है second hand auto sales का तो second hand auto sales industry है तो maintenance है second hand auto sales है agency end पर sale करना है sale and purchase dealing है तो forward and backward linkages बहुत बड़े हैं sector के यह बड़े level पर dip किया है और आपने यह देखा भी था पिछले साल मैंने खबर मैंने आफ कर रही है हमने देखा था गुड़गाओं में बड़ी बड़ी कंपनियों ने अपने शोरूम से बंद करने शुरू कर दिये auto sales में गिरावट पे हमारा lecture आ चुका है जिसे हमने multi-dimensional way में cover किया था तो यह सारी चीज़ें ऐसी कुछ चीज़ें हुई चाहे demonetization था चाहे trade war आया चाइना और अमेरिका के बीच में चाहे oil के prices में unstability रही चाहे international level पर एक demand slow down देखा गया है अंतरराश्टिय स्तर पर इस समय एक आर्थिक मंदी का दौर परसिस्ट करता है इसमें कोई दो राय नहीं है हम उन चीज़ों के according ही से समयने की कोशिश करेंगे अगर हम इस से zoom in करें तो हम last 4 quarters की बात करते हैं यह 4 quarter कहां से शुरू हो रहे हैं यह quarter 3 है यह quarter 4 है quarter 3 है इसका मतलब यह है कि 2018 का sun हमने इस्तमाल किया है तो इसका first quarter कौन सा होगा जो 1 April से शुरू होके April मई जून जो जून में खतम होता है फिर दूसरा quarter जो जुलाई से शुरू होता है जुलाई अगस सेप्टेंबर जो सेप्टेंबर में खतम हुआ हमने तीसरा quarter उठाया जो अक्टूबर से दिसंबर चला अक्टूबर से दिसंबर 2018 और फिर चौथा quarter जनवरी से मार्च तक चला 2018 और फस्ट quarter शुरू हुआ एक एपरेल से फिर वही एपरेल मही जून तक 2019 ब सेप्टेंबर तो 2019 सेप्टेंबर के बाद तीसरा अक्टूबर नवंबर दिसंबर दिसंबर में वह खत्म हुआ है अभी कम से कम वन मंथ लगेगा उसका data statistics पूरी तरह से assess होंगे analysis होगा और उसकी figures भी आपके पास आएंगी दो दूसरे quarter तक का data हमारे पास proper available है और आप इसमें देख सकते हैं गिरावट कैसे आई quarter 3 से शुरू करते हैं तो 6.6% 2018 में ग्रॉस हमारी 6.8% चल रही है लेकिन quarter wise अगर हम देखें तो 6.6 से quarter 4 तक यानि कि 2018 के end होते त दिसंबर तक आते हैं जनवरी मार्च तक चलते चलते हम 5.8 पर आ गए और उसके बाद हम इस साल में अगर मिड में देखें तो 5% पे थी इस पे हमारा lecture बहुत detail में है कि economic slowdown क्यों हुआ क्या reason हुए और इस 5% के बाद अभी latest जो है ये 4.5% ये इसलिए चर्चा में ज्याद इसकार के आगे से जो retaliation हुआ उसके बाद अब कल से JNU का मुद्दा आप सबको पता है शुरू हुआ ये सब चीजे चल रही है इसकी वाज़ा से चीजें चर्चा में नहीं आ पा रही ये news channel से कहीं न कहीं vanish है लेकिन आपके लिए मुद्दे बनते हैं मैं आपको clear कर दू आई बाद समझ में ये हो गई दो GDP फिगर्स GDP का मतलब यहां पर gross domestic product मैं आपको समझा दूँगा कि ये फिगर्सम क्यों लेते हैं आगे है agriculture growth rate UPSC में ये figure wise पूछ लिया जाता है अगर हम इसका semester to semester analysis करें आपके सामने clear semester available है ये semester हमने देखा 2018 से 2019 के बीच में तीन महीने ये तीन महीने ये तो this is the semester उसके बाद हमने देखा ये semester हमने हमने हमारे सामने clear खड़ा है जो 2019 से 20 का semester है quarter one quarter two तो semester to semester analysis अगर हम करें तो इस semester में हमारे पास agriculture growth rate 5% पर खड़ी थी 2018 और अगर हम इस semester की बात करें तो agriculture growth rate 2.10% पर है आप एक drastic difference देख सकते हैं 5% से 2.10% के बीच में next अगर हम manufacturing growth rate की बात करें उद्योग धंदे जो पैदावार करते हैं वही इस semester की बात करें तो 9.40% हमारे पास थी लेकिन अगर हम इस semester की बात करें तो देखिए ये सबसे important figure है ये minus minus 0.2% है आप 9.40% से minus 0.2% में आए हैं अगर आप से exam में आता है कि different growth rate में सबसे growth rate का fall कहां पर देखा गया है it is in the manufacturing sector इंडिया जैसी country के लिए ये problem क्यों है मैं इसी से आपको बताता हूं कि data analysis कैसे होता है lecture में तो आएगा ही लेकिन इस way में भी समझे कैसे होता है अगर आप भारत की बात करें तो इंडिया एक बहुत ही strong labor intensive देश है मतलब आपके पास population बहुत है उस population का एक बहुत बड़ा हिस्सा demographic dividend की stage में आता है यानि कि आपके पास 15 साल से लेकर के 64 साल तक के लोग बड़ी मात्रा में exist करते हैं 60% से अबब इन लोगों को आपको employ करना जरूरी है employment की अगर मैं आपको बात करूँ तो अगर हम बात करते हैं different sectors की तो सम्झे manufacturing sector सबसे ज्यादा potential रखता है किसी को job देने की मैं किन sectors की बात करने की कोशिश कर रहा हूं इसको समझिए अगर मैं सबसे पहले primary sector की बात करूँ तीन सेक्टर है primary secondary और tertiary अगर मैं primary sector की बात करूँ जिसे मैं agriculture and allied sector से जानता हूं agriculture and allied में सारी activities आ जाती हैं चाहे वो fishing है चाहे वो mining है तो mining farming fishing aquaculture सब कुछ इसी का हिस्सा होता है ऐसे मैं अगर मैं sector की बात करूँ suppose कीजिए हम जिस इस रूम में बैठे हैं अगर मैं six months के लिए इस रूम में agriculture करता हूं तो वो कितने की crop मुझे दे करके जाएगा not at all possible क्योंकि कुछ भी production करने के लिए आपको चार factor of production च अगर मैं यहां पर यह land contribute कर रहा हूं मैं अपनी labor contribute कर रहा हूं मैं ही अपनी तरफ से बीज और बाकी fertilizer करीद के capital input दे रहा हूं और मैं ही अपनी entrepreneurship भी दे रहा हूं कि मैं वो knowledge भी लेके आया हूं और मैं ही इसे बेचने का भी दम रखता हूं यह सारी चीज़ें अगर लगा return होगी और second important aspect यह 300 square foot का कमरा किसी भी level पे उस land, labor, capital और entrepreneur को support नहीं कर पाया, land के बदले में ना तो rent उस level पे आया, labor को ना तो wages मिल पाये, capital को ना तो interest मिला और entrepreneur को ना तो वो profit हुआ, यह चार factor लगा करके हम उनके बदले में चार तरह की income gain करते हैं और इसी को हम factor income कहते हैं और इसी की basis पर हम GDP भी count करते हैं, जिसे हम GDP at the factor cost कहते हैं, यह सारा हमारी economic lectures में clear है, जिन्होंने नहीं किया हुने मैं दे दूँगा, हाई बास समझ में, ऐसे में, अगर मैं यह six months का time shift करूँ, मैं इसी land, labor, capital और entrepreneurship को ही दोबारा ला रहा हूँ, और मैं इसे change कर रहा हूँ, एक manufacturing unit में, यह 300 square foot की जगा में, मैं कितनी सिलाई की machine लगा सकता हूँ, और उस सिलाई की machine पे कितने लोग बैट करके काम करेंगे, everyday एक पर machine अगर 500 से 700 रुपे का product produce कर रही है, तो अगर मैंने यहाँ पर 10 machine लगाई हैं, तो मैं एक दिन के अंदर 7000 रुपे कमा रहा हूँ, तो आप 6 महीने का अंदादा लगा, यह मैं कितने कमा लूँगा, तो यह होती है ताकत एक manufacturing sector की, वो land, labor, capital और entrepreneurship को सबसे efficient way में utilize करता है, that is the secondary sector, अब अगर मैं बार tertiary sector की करूँ, तो economic output के तोर पे वो सबसे ज़्यादा है इनसे, यानि कि यहीं पर अगर मैं tertiary sector रख दूँ मैं यहाँ पर manufacturing sector, second sector, जो secondary sector था, वो manufacturing sector था, अगर मैं तीसरा sector, tertiary sector रखता हूँ, तो वो service sector है, suppose कीजिए, अगर मैं यहाँ पर एक computer लगा देता हूँ, और उस computer पे कोई एक लड़का या लड़की में बैठा देता हूँ, वो यहीं से India और surrounding सभी world countries को serve करेगा as a call center, और वो एक दिन में ही उन 10 लोगों से ज़्यादा earn कर सकता है, अपनी call center services के थूँ, और 6 महीने में वो कहीं ज़्यादा कमाएगा manufacturing sector से, लेकिन यहाँ पर मुद्दा यह है कि earning तो आपने बहुत की, लेकिन employment आप सिरफ एक ही person को दे पाए, इसकी वज़ा से earning और employment दोनों scenario देखू तो manufacturing sector इंडिया के लिए backbone है, आपको उसे boost करना ही पड़ेगा, लेकिन इंडिया की economy का issue यह रहा कि हम primary sector से सीधा shift होए tertiary sector में, हम agriculture से सीधा jump मार गए service sector की तरफ, बीच में manufacturing sector बाइपास हुआ, इसकी वज़ा से ही आज बड़े पैमाने पर हमारे देश में, या तो capital intensive industries हैं, वो industry जिनमें पूंजी लगती है, जबकि चाहिए हमें labor intensive industries with upgraded skills, ताकि हम लोगों को रोजगार दे पाएं, और यहा है service sector, जिससे जो लोग थोड़े बहुत, कितने लोग employed है service sector में, मुश्किल से 6-7% लोग, लेकिन service sector का GDP में contribution कितना है, almost 60%, अगर मैं manufacturing sector की बात करूँ, तो manufacturing का GDP में लगभग contribution है, 25-27% के round, और manufacturing में कितने लोग employed है, लगभग इतने ही, 20-25% के round, लेकिन अगर मैं agriculture की बात करूँ, तो approximately 58-68, 60% लोग employed है, लेकिन GDP में contribution कहीं न कहीं 14% के round है, मतलब एक तरफ 6% लोगों को, अब GDP का 60% दे रहे हैं, इन दा service sector, 6% लोग काम कर रहे हैं, 60% benefit है, और एक तरफ 60% लोग agriculture में लगे हुए हैं, लेकिन GDP का contribution उनको कितना मिल रहा है, 13-14%, ये जो mismanage है, इसकी वज़ा से concentration of wealth होती है, और इसी की वज़ा से आप ये देख पा रहे हैं, कि आज demand गिर चुकी है पूरे देश में, और इस समय हम सफर कर रहे हैं, demand side economic slowdown से, तो कुल मिला करके, ये manufacturing growth rate जो 9.40 से minus.2 आई है, ये किसी और देश की बात होती तो अलग बात थी, लेकिन इंडिया के मामले में सबसे ज़्यादा नुकसान दा एक बात है, क्योंकि हमें manufacturing led growth ही चाहिए, always, ये बात आप याद रखिएगा, और क्योंकि ये sector labor को employment दे सकता है और हमारी country, demand based country के तोर पर चलती है, अगर demand create होगी, तो ही manufacturing further support होगी, demand तभी create होगी जब लोगों के हाथ में job आएगी, job आएगी तो employment आएगी, तो purchasing power आएगी, purchasing power आएगी तो income आएगी, income से investment आएगी, और income led growth होगी, और वो ही income led growth further manufacturing को survive करेगी, लेकिन यहाँ पे figure सबसे अगिरी होई है, उसके बाद electricity, gas and water supply growth rate को अगर हम देखें, तो इस particular semester में, यानि कि 2018 के 19 तक यह 7.70% रही, लेकिन इस particular semester के दौरान यह, 2019 वीच से 6.10%, यह सीधा आकड़ा है, जो आपको यह बताता है, कि इन electricity ने, gas ने, और बानी ने, कितनी आपूरती की, यानि कि इन्हों ने, कितनी मांग को satisfy किया, कितनी डिमांड को satisfy किया, क्योंकि इनकी supply में गिरावट आई है, इसका मतलब यह है कि डिमांड में गिरावट थी, इसी की वज़ा से, यह 7.70% से कम होकर के, 6.10% पर आए हैं, अगर इनमें बढ़ातरी हुई होती, मतलब लोगों ने, इने मजब किरिंग ही माइनस में जा रही है, तो फिर वो एलेक्टरिसिटी की मांग पैदा कहां से करेंगे, जब फैक्टरीज डबल शिफ्ट की बजाया, आज हाफ शिफ्ट भी नहीं चल पा रही, क्योंकि डिमांड ही नहीं है, क्योंकि और नहीं है, उनके कंटेनर निकल ही नहीं तो फिर एलेक्टरिसिटी डिमांड भी उतनी कम हो जाएगी, हाउस होल्ड में इंकम की कमी है, जहां पर एसी, एसी दस से बारा गंटे चलता था, आपने रैशनिंग की है, वो चार से छे गंटे चल रहा है, क्यों? आमदनी में कमिया है, इसकी वज़ा से इनकी आपूरती यूनिट्स हैं, देखे, गैस से भी प्रड़क्शन होती है, डिफरेंट इंडस्ट्री में, प्रड़क्शन यूनिट्स हैं, मेरेजेज हैं, आपकी हाउस होल्ड कंजम्शन हैं, जैसे आपकी आमदनी घटेगी, इन चीजों में भी कमिया आ जाएंगी, तो वाटर सप्ला है ठीक, इसी तरह से जितना इंडस्ट्रियल प्रोसेस होगा, पानी की रिक्वार्मेंट एक एक स्टेप पे होती है, इंडस्ट्री में, फॉर कूलिंग परपसेज, फॉर मैनुफेक्चरिंग, जितने भी जूसेज आप देखते हैं, पांच रुपे तक का बिस्किट का प मांग में कमी आएगी, सेकेंड हाउस होल्ड में भी कमी आई है, कामदनी की तो पानी की मांग में कमी है, तो यह डेटा होता है कि एलेक्रिसिटी, गैस, वाटर सप्लाई, ग्रोफ रेट कितना रहा, यह भी साथ पॉइंट सतर से गिरकर के 6.10 परसेंट आया है, एक बड़ गिरावट देखी जारी है, आप देख पा रहे हैं, लगवग 1.60 परसेंट की गिरावट है यहाँ पर, इसके बाद अगर हम बात करें, this is very important, यह assess करने के लिए कि सर्विस सेक्टर ने कैसा perform किया, इसमें ट्रेड, होटल, ट्रांसपोर्ट, ग्रोफ रेड की अगर मैं बात करूं, तो ठीक इस समेस्टर में, क्वाटर 3-4 समेस्टर यानि की 2018-19 की चिमाही में, यह 7.40 परसेंट रही, लेकिन यह 1.40 परसेंट गिर करके, 2019-20 में 6 परसेंट पर आ गई, जब डिमांड ही नहीं है, उदर से मैनिफेक्टरिंग नहीं है, तो नेचरली ट्रांसपोर्ट से खड़े हैं, उनका कहना है कि गाड़ियां मारूती लोड ही नहीं कर रहा है, मारूती यह कह रहा था कि हम गाड़ियां लोड इसलिए नहीं कर रहे हैं, क्योंकि डिमांड ही नहीं है, हम एजंसी में भेजे तो भेजे क्यों, और जब गाड़ियां ही लोड नहीं तो ट्र ट्रांस्पोर्ट में कमी आई इसी तरह से होटेल जब लोगों के पास उतने प्रॉफिट्स ही नहीं है ट्रिप्स कम हो जाएंगे टूरिजम कम हो जाएगा भूमना फिरना शादी विवह उतने लैविश नहीं होंगे छोटे से बड़ी चीज तक इसका असर पड़ता है जब मुकुश्मीर और बाकी राज्यों पर इसका काफी असर रहा था इस बार क्योंकि धारा 370 ख़सम करने के बाद एक लंबे समय तक वहां पर रोक लगाई रखी इसलिए वहां के जो लोकल शिकारे हैं लोकल होटल हैं आपने खबर खबरें अक्सर सुनी कि 3-4 महीने तक उनक मेनुफेक्टिरः को रौ माटीरियल साइट से रौ माटीरियल लाके दीज्ययों जैसे की माइनिंग एरियास हैं या फिर पोर्ट एरियास हैं बंदर गाहों से कच्चा माल लाकर के दीजेए ओनकी इंपुट और क्रिएक और ठीक वहां से प्रोडियूस होने के बाद पर हुआ क्यों कि आपकी मैं पैदावार कम हुई क्योंकि मांग कम हुई इसलिए वह सीधा रिफलेक्ट हुआ है तो वह देखिए आप साथ पॉइंट चालीस से गिर करके छे परसंट पर आया है यह भारत जैसे देश में एक परसंट डेड़ परसंट दो परसंट की गिराव इन्हें हम सब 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 चीजों को सर्वेस सेंटर में सर्वेस सेक्टर में काउंट करके चलते हैं अगर आपको कोई चीज प्रोड्यूस करनी है नैचुरली आपको उसके लिए कैपिटल चाहिए और कैपिटल का एक बहुत बड़ा सोर्स होता है लेंडिंग जो आप डिफर लेना नहीं चाहता क्योंकि उसे देख रहा है कि प्रॉफिटिबिलिटी कम कंप्रमाइज हो रखी है जब प्रॉफिटिबिलिटी जब मुनाफ़ा उसका घाटे में देख रहा है उसको तो लोन लेकर के खुद पर अतिरिक्त बूज नहीं करना चाहेगा तो फैनेंस कम हो रखा है तो फैनेंस की ग्रोफ हमें नहीं नजर आई रियल एस्टेट देश की सबसे बड़ी समस्य है इस समय है अगर आज आप मुझे पूछें कि सर इतने बड़े लेवल पर डिमांड की गिरावट क्यों आ गई हम आर्थिक मंदी के दौर से इतना क्यों जूज रहे हैं आज सभी के सभी रियल एस्टेट या तो आधे हदूरे प्रोजेक्टस से जूज रहे हैं या इन्वेंटरी से जूज रहे हैं उनके घर बिक नहीं रहे हैं, खरीदने वाला नहीं है। तो वो जो एक बूम था जो सारी की सारी ब्लैक मनी रोटेट हुई थी सारे की सारे रियल एस्टेट सेक्टर में वो बूम वो बबल फटा 2013-2014 के पाथ और आज आपके सामने ये भायावे द्रिश्य है कि रियल एस्टेट अपना पैसा तक भी नहीं दे पा रहा खुला रहने NBFC का पैसा रियल एस्टेट में फसा है यही कारण है कि बैंकों का हाथ तंग है और वो लोगों को लोन नहीं दे पा रहे हैं पहली सिचुएशन दूसरी सिचुएशन बैंकों के पास अगर पैसा भी है तो बैंकों में confidence कम हो गया है वो पैसा देना चाहते नहीं वो रिस् है चाहे और सात करेंगी चाहे रिक्रुट्मेंट है चाहे टीक्रस कि रिक्वायर्थ चाहे आपको डॉप्ते नजब था है माइन डगोर्थ रेट में नजर आता है समेस्टरल चल हाना एलटा 2018-19 में यह ​-7 थी 2019-20 में यह 1.6 ahí भakin if I can my nameUM पॉजिटिव में आए और फॉजिटिव से भी अब डेड़ंड्स वोपर चले गए इसके क्या कारण हो सकते हैं पहला इसका मॉस्टिव रिजन यह 一े है की सरकार काहती है कि हमने माइनिंग के licenses की प्रक्रिया को सुगम बना दिया हमने regulations को ease किया है हमने transparency लेकर के आए है हमने bidding process यानि कि जो auctions की जाती थी चाहे वो coal blocks थे चाहे वो metallic ferrous material चाहे वो iron और उससे जुड़े होई metals थे तो हमने इसे transparent बनाया हमने application forms easy कर दिये हमने bidding process बहुत ही easy कर दिया यह सारी वो चीज़े हैं जिसकी वज़ासे इसमें growth आई है हमने environmental clearances दी है तो इसकी वज़ासे आपको mining में growth नज़र आई लेकिन इसका एक दूसरा चहरा भी है वो यह है कि आपकी mining में growth आ रही है जो कि minus से आगी positive में simultaneously आपके manufacturing में गिरावट आई है जो 9.40 से minus point 2 पे आई है मतलब आपके देश की वो mining product चाहे वो coal की form में है चाहे वो metal की form में है metal में चाहे वो ferrous है चाहे non ferrous है दोनों ही तरह के metal की form में चाहे फिर non metallic minerals है तो metallic non metallic minerals उसमें ferrous non ferrous minerals सारे के सारे कहीं न कहीं consume होता है manufacturing में नौन metallic minerals utilize हो जाएंगे as aided product या as a fuel product coal mainly use होता है power plants में लेकिन अगर हम metallic ferrous ferrous material की बात करें तो main manufacturing में as a sheets as a raw material utilize होता है वो आपका minus में है यह आपका positive में है तो यह जा कहां पर रहा है इसका stock कहां पर हो रहा है तो ऐसा हो सकता है या यह clear सी चीज है कि इसका इसी version में direct export हो रहा है अब जिस तरह से उसे produce कर रहे हैं आप जापान और उस जैसे बड़े मुल्कों को raw material एक्सपोर्ट कर रहे हैं जबकि इसका देश को बड़ा नुक्सान होता है क्योंकि आप जब minerals को उसकी crude version में ही जिस version में वह होता है एक्सपोर्ट करते हैं आप value addition की opportunity को lose करते हैं उधारन के तोर पर अगर आपने एक kilo कच्चा लोहा निकाला है उसके और के वर्जन में अगर आप उसको उसी तरह से एक्सपोर्ट कर देते हैं तो वह मुश्किल से मान लीज़े 13-14 रुपे किलो के हिसाब से गया लेकिन अगर आप उसे रिफाइन करते हैं उसके smelting के प्रोसेस के थुरू ले जा करता है और यह multiplier effect का काम करता है दूसरा जब वही iron bars यहां जलंदर की हैं टूल इंडस्ट्री में आएगा उससे चावियां पाने यानि की spanners बनेंगे और वो जब बनेंगे तो एक एक प्लायर यानि की एक प्लास दोसो धाइसो तीन सो चार सुरुपे का बिखेगा और एक किलो से आप कितनी चीजें बनाएंगे तो उस एक किलो की कीमत कहां तक चली गई पांसो छेसो सासुरुपे तक आपने कितना वैल्यू एड किया हर step of processing पे और जिस भी step of processing पे आप value add करते हैं वही added value GDP में count होती है और वही उस साल की GDP को reflect करती है एक साल में एक देश के अंदर एक साल में एक देश के अंदर यानि की in one year in the domestic territory of the country जो भी goods and services आप produce करते हैं उनकी जो final value होती हैं उसी का addition GDP कहलाता है gross domestic product इसको उधारण के तौर पे ऐसा समझीए आप किसी के विकास को कैसे पता लगाते हैं मान लीजिए आपका दोस्त है आपने अपने दोस्त को देखा तीन साल पहले उनके घर में simply floor पे कच्चा सीमेंट पलस्तर हो रखा था घर में मुश्किल से एक scooter था और वो मान लीज कि किसी उतने बड़े स्कूल में नहीं पढ़ते थे रंग भी नहीं था घर में लेकिन तीन साल के बाद जब आप उसे देखते हैं घर पे marble floor डला हुआ है गाड़ी ले चुके हैं घर को अच्छा रंग हो गया है और बहुत अच्छे स्कूल में जाते हैं मतलब आ उन्होंन मनें goods भी खरी दी, marble लगाने वाले की service भी ली मनें services भी खरी दी, गाड़ी ली तो गाड़ी भी यानि की goods भी ली और अब उसकी maintenance कराते हैं तो services भी consume कर रहे हैं तो पिछले तीन साल में आप उनके विकास का पता इस तरह से लगाए कि उन्होंने कितनी goods और कितनी services consume की, जि न कोई goods और services consume करने में लगाया होगा, इसलिए आपका खर्चा किसी की आमदनी बनता है और उसकी आमदनी फर्दर खर्चा बनके किसी और की आमदनी बनता है, तो आपका expenditure किसी की income बनता है, उसका income फिर से expenditure में बदलती है और वो फिर किसी की income बनता है, इसका मतलब यहाँ कि ultimately जितना आप consume कर रहे हैं उसके वकाबले देश में उतना produce हो रहा है तब ही तो आप consume कर रहे हैं जितना produce हो रहा है इसका मतलब उतना earning हो रहा है और जितनी earning हो रही है इतनी purchasing power है और उतना ही लोग खर्च रहे हैं, demand पैदा कर रहे हैं इसलिए हम यह देखने की बजाए कि कितना लोग नों कंजियूम किया हम यह देखने कितना प्रड्यूस हुआ क्योंकि production units का management हम कर लेते हैं हम का data हमें कठा कर लेते हैं इसलिए हम कहते हैं कि gross domestic मने भारतिय सीमाओं के तहत कितना product बना है तो gross domestic product के तहत हम यह आगते हैं कि देश कितना विक्सित हुआ है आई बास समझ में तो यह data बहुत important है इस पर हमने एक एक GDP GDP, GNP, NNP, market price और factor cost पर detail में समझा है वट वह economy के lectures में हैं और वो जो बच्चा मांगेगा उसे दिये जाएंगे उसका शुल्क ले करके ओके यह ने शुल्क चल रहा है आई वास समझ में उनके लिए आपने तो दिया है यह बात clear है यह data रखे हमने basic समझाए अब हम चीजों के हिसाब से चलते हैं data को मैं delete कर देता हूं इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं क्योंकि data analysis कर दिया हमने अब आपको picture समझनी है तो अब हम इसको delete कर दे क्योंकि एक भी minute आपका वेशना हो हम video stop कर रहे हैं इसे delete करने के लिए समझते हैं सरकार के पास क्या हल है आप इस देश को किस दिशा में बढ़ना चाहिए देखिए एक सबसे important चीज है जब भी आपने economy को देखना है उसमें दो चीजें बहुत important है demand and supply demand and supply क्या मतलब है इस बात का suppose कीजिए कि आप consumer है तो एक तरफ के consumer है या आप इसे buyer कह देते हैं और दूसरी तरफ कौन है manufacturer है manufacturer है कोई भी हो सकता है यहाँ पर आप इसे supplier कह देते हैं जब यह किसी चीज को consume करेगा तो ही ultimately कोई चीज produce होगी आई वा समझ में तो जब यह consume करता है यह capable है उस चीज की कीमत पे करने के लिए और ultimately यह want create कर रहा है यह will create कर इसके पास desire है इसके पास want है will है सब कुछ है और बात लेने के इस हमता भी रखता है पैसा भी रखता है सब कुछ है तो फिर वह demand बन जाती है इसी तरह से यह लोग supply करने का भी दम रखते हैं सामगरी भी है produce करने की technology भी है और एक valid pricing भी मिल रही है जिस कीमत पे वह पैदा करें अगर वह नहीं मिलेगी तो पैदा नहीं कर करन सबनता है एक combination सबनता और फिर यह बाजार चलता है इन्हें हम कहते हैं market forces जब हम demand और supply के concept पे बाजार को चलाते हैं यह market forces का concept होता है यानि की बाजार की ताकते ही बाजार को चलाने का काम करती है यह कैसे होता है कि छोटे से MBA में हमने पढ़ा था उसी उधारन से आपक सरकारें बहुत intervene करती हैं कुछ economy में सरकारें बिल्कुल भी intervene नहीं करती है लैसेस फेयर का concept यह कहता था कि सरकारों को बाजार तंत्र में हस्त शेप नहीं करना चाहिए दखल नहीं करना चाहिए दखल कैसे होता है जब सरकारें करें कि कितनी production होगी quantity जब सरकारें करें कैसी सब चीजों के दाम देखें तो सरकार डिसाइड करती थी ऐसे में सरकार सबसीडी देती है बाकी चीज़ें जैसे आज भी फर्टिलाइजर के प्राइज हैं कुछ आज की देट में सरकार रशन की दुकानों के थ्रूव आपको गहुं देती धाल देती है चीनी देती आपको देती हैं यह कैसे उधारन के तो पर कीजिए कि एक ice cream की कीमत मान लीजे कि 10 रुपीज है तें रुपीज की ice cream है और आपके पास मान लीजे की 40 रुपीज है रुपेस 40-40 रुपए हैं तो naturally आप कितनी आइस्क्रीम की डिमांड क्रियेट कर रहे हैं 4 तो 4 आइस्क्रीम की डिमांड आपने क्रियेट कर दी, एक आइस्क्रीम 10 रुपे की हैं लेकिन अभी अगर यहां पर चीजें बदल जाती हैं, मान लीजे कि कीमत बढ़कर के बीस रुपें हो जाती है तो ऐसे में आप अब कितनी आइसक्रीम की डिमांड क्रियेट करने के लिए के पसे आइबबल है तो आप कितनी एपा यहां पर टू आइसक्रीम स्वाइब आपकी रीच कम हो गई, यह हुआ क्यों जानते हैं आप, यह इस वज़ा से हुआ कि जब 10 रुपे में आइस क्रीम मिल रही थी, तो 4 आइस क्रीम आप ले पा रहे थे 40 रुपे में, आइस क्रीम की कीमत विल्कुल जैनुवन थी यहां पर, तो बायर बहुत सारे खड़े हो ग वैब उसके कंपेरिटिव ली आइस क्रीम सप्लाय जो है, वो कहीं न कहीं रिस्ट्रिक्टेड है, कम है, ऐसे में आइस क्रीम सेलर को यह आप्शन मिल जा रहा है, कि जहां पर चीजें कम हैं, मांग करता जादा हैं, तो वो अपने मुताबिक अब उसको ही देगा, जो उस उसकी बहतर कीमत लगा रहा है, यह तरीका होता है कीमत बढ़ने का, यानि कि जब किसी की चीज की डिमांड बढ़ जाती है, उसकी कंपेरिटिवलिस की सप्लाय शॉट फॉल होने लग जाती है, तो उसके प्राइजेज एसकलेट करते हैं, और यहीं से आती है इन्फलेशन ध्यान, यहाँ पर हमने कंस्ट्रेंट कहां देखा, सप्लाय साइड पे, यहाँ पर हमने कंस्ट्रेंट कहां देखा, सप्लाय साइड पे, सप्लाय डाउन है न, तो डाउन सप्लाय ने किस चीज को एसकलेट कर दिया, कॉस्ट को, और कॉस्ट ने किस चीज को बढ़ाया, मत आपको समझना जरूरी है अगर आप यूपी एस्पिरेंट और बिंग पॉलिसी में कर अगर एकनोमिक सर्वे पड़ रहे हैं और देश की नीतियों को समझना चाहते हैं अर्थवस्था का कोई हल सही माइने में देना चाहते हैं तो आपको इस बात को समझना जरूरी है कि आपको याद कराता हूं 2010-11-12-13-14 कॉंग्रेस के यह जो समय रहा था उस समय यूपीय सरकार का कॉंग्रेस इस चीज से जूज रही थी कि महंगाई दर कम कैसे की जाए यह आपने नोटिस किया होगा बार बार आर्बी आई अपनी पॉलिसी मैजर्स लेकर के आ रहा था और रेपो रेट बढ़ाये जा रहे थे CRR बढ़ाया जा रहा था ताकि बाजार में किसी तरह से संतुलन आ सके लोग मांग कम करें लिक्विडिटी थोड़ी सी कम हो तरलता कम हो ताकि महंगाई दर गिरे आई बास समझ में यह इंपॉर्टन तो सप्लाई कंस्रेंट हमने जूज रहे हैं वो डिमांड साइट से जूज रहे हैं आई बास समझ में क्योंकि अब हुआ यह सपोज कीजिए कि उस परसन ने यह देखा कि मेरी आइसक्रीम अब महंगी बिखने लगी है दसकी बजाए 20 की हो गई है तो अब उसने अपने मुनाफय बढ़ाने के लिए उ क्योंकि जब महंगाई बढ़ेगी तो पैसे की कीमत गिरती है और जब पैसे की कीमत मतब पहले वही दस रुपे में एक आइसक्रीम आ रही थी अब 20 रुपया लगा करके एक आइसक्रीम आ रही है मतलब 10 रुपे में आधी आइसक्रीम आ रही है तो पैसे की कीमत गिर गई बच्चे हैं घर में तो पहले चारों को एसक्रीम लेके देते थे अब दो को लेके देंगे बोलें आधी अधी बाट लो तो आधा एक जो है वह उपर से खाएगा और आधा वाला दूसरा बच्चा नीचे से खाएगा और यह भारत में तो बहुत चलता ही रहा हमने सबने जिए वाला परिप्सक्राइब वाला हिसा घाता था एसा कुछ होता था अब अब दे की बात है कि तों आप फिर अपनी मांग को ऐसे बना लेंगे वह कि मांग मनानी जुरूरी है ना क्योंकि समस्या जानते हो क्या आगई देश में ये समस्या ना आये अगर आमदनिया भी साथ-साथ बढ़ती रहें, income भी बढ़ती नहीं, वो उल्टा फॉल कर गई, यही वो समय रहा जिस समय real estate problem में गया, उसके बाद policy paralysis रहा, project clearance नहीं हो पाए, international level पे slowdown की शुरुआत हो गई, यह सारे कारण रहें, हम इन पे चर्चा करेंगे, कि इस वज़ा से वो income जो generation होना चाहिए था, जिससे आप बढ़ी कीमतों को भी tackle करके, महंगी चीज भी ले लो, जैसे एक मिनट के लिए सोचे कि आइस क्रीम 20 रुपे की हुई, और उसी समय में अगर उस person की जेव में 40 की बजाए को 80 रुपे रख दे, तो फिर वो फिर से 4 एस क्रीमें ले ले लेगा ना, लेकिन income simultaneously नहीं बढ़ रही, इसलिए फिर demand फॉल करेगा, लेकिन इतने में economy में हो ये रहा है, कि manufacturer ने supply बढ़ा लिए, क्योंकि उसे दिखा कि 10 की बजाए 20 की बिक रही है, मैं मुनाफा कमा लो, एक तरफ वो supply बढ़ा सब कुछ होने लगा, अब क्या हो गया, supply abundant हो गई, क्योंकि एक तो इसने scale upgrade कर दिया था बढ़ाने का, और उधर से उसकी मांग कम हो गई तो जब supply over हो जाए, बढ़ जाए बादार में, तो फिर कीमतें एकदम से गिरेंगी, क्योंकि अब बायर नहीं है, और at least उसे अपनी cost of production तो निकालनी है, अगर cost of production भी नहीं निकलेगी, तो फिर वो पैदा ही नहीं करेगा, ऐसे में अब जो उसके पास inventory हो गई है, जो बढ़ गया एक बार, तो फिर sale आएगी, price cut आएंगे, discounts आएंगे, आते आते, वो cost of production पे आएगा, लेकिन हम decade end होने तक 2017 onward, इतने strong lack of supply, lack of demand cycle में चले गए हैं, कि इस level तक भी आप demand revive नहीं हो रही कि cost price पे भी अगर player खेलना चाहरा है, अगर वो अपनी लागत कीमत पे भी चीज़ देना जा रहा है, तो भी buyer attract नहीं हो रहा है, चीज़ें नहीं ले पा रहा है, इसकी वज़ा से अब आप जो पैदा वार करने व हैं, तो वो सबसे पहले फिर अपने input घटाएगा, खर्चे घटाएगा, जब वो अपनी कीमत घटा आता तो खर्चे घटाएगा, खर्चे घटाने में उसका सबसे पहला तरीका ये रहता है, कि धीरे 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 issue quality में भी आता है, लेकिन सबसे पहला तरीका ये है कि आप staff को lay off करें आप काम आधा करें काम कम करें लोगों से काम जादा लें इससे उनकी रोजगार जाने लग जाते हैं और ऐसे में एक जबरदस्ट cycle बनता है कि already manufacturer इसलिए नहीं चल रहा क्योंकि supply नहीं को कि मांग नहीं दिमांड नहीं थी ऊपर से मांग करने वाले कौन है आप औ रोजगार ही सबसे पहले impact होता है जब डिमांड कम होती है क्योंकि supplier अपनी लागत कीमते तो निकालेगा ही उसके लिए वो सबसे पहले अपने खर्चे भी कम करने की कोशिश करेगा उसका एक अंजाम यही है कि वो लोगों को रोजगार से हटाएगा काम से हटाएगा पूरी तरह से अपने ट्रफ को जाकर के टच कर जाती है आईवा समझ में वह एब पर चली जाती है हम धीरे धीरे नीचे चले जाते हैं रिसेशन का एक साइकल हम प्रोग्रेस की जगा रिसेश कर जाते हैं नीचे की तरफ आ जाते हैं आईवा समझ में और यह इसका प्रमान सबसे बड़ा दिखता है कि पिछले चार सालों में आप जरा महंगाई दर देखिए इंफलेशन देखिए इस समय हम बहुत हाई लेव प्रोड़क्ट की कीमत बढ़ाए प्रोड़क्ट की कीमत बढ़ाई नहीं सकता आई बास समझ में यह एक इंपॉर्ण चीज है लेकिन फिर भी आप देख रहे होंगे कि आम करहक प्रेशान हो कह रहा बड़ी महंगाई बड़े महंगाई यह बड़ी उनीक चीज क्यों वह जरूरी होने वाली थी जैसे कि प्याज महंगा हो गया सबजियां महंगी हो गई फूड ग्रेंस महंगी हो गई क्यों यह क्यों हुआ क्योंकि साइमल्टेनियसली हम सफर कर रहे हैं अगरी कल्चर में भी हम अगरी कल्चर में भी बहुत सफर कर रहे हैं उस पर भी बात मैं क करूंगा यह बाते सारी समझ में इस समय हम सप्लाइग कंस्ट इस समय हम डम डिमांड से जूज रहे हैं डिकेड की बिगनिंग में हम सप्लाइग कंस्टेंट से सप्लाइग से जूज रहे थे इंफलेशन था ना तब तो आई बाद समझ में नहीं यह गलत हो गई लाइन डिकेड की बिगिनिंग में हम किस से जूज रहे थे सप्लाइए कंस्रेंट से तब सप्लाइए कम था तभी तो करें economy को माल लीजे कि एक अगर विशेश अग्यत से बात आपकी हो रही है पॉलसी मेकर से तो कैसे करेगा ऐसे करेगा समझते हैं वह यह कहेगा कि इस समय हमारा उद्देश दो पहलूँ पर है सबसे पहला पहलू यह है कि डिमांड को सब्सक्राइब करें और दूसरा पहलू करेंगे तब ही जा करके एक लेवल पर ग्रोथ होनी शुरू होगी यह सप्लाई करें इसके लिए इनको समर्थन दो इन दो तरीके ना मारे पास एक तो यह है कि आप मुझे किसी तरह से सपोर्ट करें और मैं लेक्चर देने शुरू कर दूं मतलब मेरी सपोर्ट कर दें मतलब करते और एक्विय्पमेंट में थोड़ा सा मतलब कर दें खरीदने में तो मैं फिर खड़ा हो जाओंगा और फिर मेरे लेक्चर उस दिन से आने लगेंगे तो सप्लाई बहाल होगी यह सप्लाई मैं बहाल करूँगा है वा समझ में इस पर भी डिसकसिन करेंगे और दूसरा तरीका, दूसरा कारण मैं सप्लाई बहाल करूं तो कोई उस लेक्चर को लेने वाला भी होना चाहिए, तो सरकार उनको भी समर्थन करें कि वो इतना अपनी जेब में बचा पा रहे हैं पैसा, कि वो उस पैसे से मेरी फीस भरके लेक्चर लेने लाइग हो जाएं, तो सरकार को इस समय सप्लाई भी देखना है और डिमांड भी देखना है, समझारी बाद, इनको देखने के लिए सरकार क्या कदम उठा रही है, अब हमें वो देखना है, दोनों के एंट पे देखते हैं कैसे हो रहा है, चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि सरकार ने पिछले लंबे समय में क्या क्या कदम उठाए हैं, जिसकी वज़ा से सरकार ने दोनों को साइमल्टेनियसली टार्गेट करना चाहा, और मैंने पीछे लेक्चर्स में आपको वो बताया, बार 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 जब मैं शब्दी उस कर रहा हूँ, मैं सरकार सरकार शब्दी उस कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, देखिए एक चीज़ आपको माननी पड़ेगी, इंडिया हमेशा से ही एक लो इंकम एकॉनमी रही है, आईबा समझ में, एक लो इंकम एकॉनमी का मतलब यहाँ पर यह होता है, कि इंडिया शुरू से ही इंकम के दम पर डिमांड अपने लेवल पर क्रियेट नहीं कर पाई, जब जब उसे एक्स्टर्नल सपोर्ट नहीं मिल पाया है, मतलब यह होता है, लो इंकम एकॉनमी का मतलब यहाँ पर यह है, कि एक तो मास लेवल पर, मास लेवल पर, मास लेवल पर लोगों के हाथ में इंकम नहीं है जादा, मास लेवल पर, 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 झाल झाल